Underarm hair waxing का एक बहुत बढ़िया और एक वीडियो लेके आए। देखिए, ये वीडियो देखने के बाद आपको लगेगा कि बहुत ही आसान है। देखिए ना, इतना हेयर है, देखिए ज़्यादा घने हेयर अगर होगा तो मतलब कांची से थोड़ा काट लीजिएगा, थोड़ा हल्का कर लीजिएगा। फिर क्या ये वैक्सिंग ये ये जो क्रीम जो है ऐसे करके लगाइएगा, लगा के देखिए राउंड करके धीरे धीरे बहुत धीरे धीरे करिएगा। देखिए ये उठाने के टाइम में थोड़ा लगेगा तो हाथ से चाप के रखिएगा, हाँ तो क्या होगा, दर्द कम जाएगा। पर बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत बेनिफिट करेगा आपका underarm स्किन में। देखिए स्किन का मतलब इतना ज़्यादा ग्लो करेगा, इसके बाद देखिएगा बहुत बढ़िया प्रोसेस है ये वैक्सिंग। तो थोड़ा अगर रेडिश हो जाएगा आपका स्किन तो थोड़ा देखिए इसके बाद थोड़ा एंटीसेप्टिक क्रीम से थोड़ा मसाज कर लीजिएगा। और ये वैक्सिंग करने के बाद डेली रात को सोने से पहले रोज़ वाटर से थोड़ा टोनिंग कर लीजिएगा, देखिएगा बहुत सुंदर है।
तो हाँ, दोस्तों देखिए मतलब सबसे अहम बात जो है, देखिए underarm में देखिए चाहे underarm हो, चाहे फेस हो, चाहे कहीं पर भी, आपको अगर नेचुरल तरीके से ग्लोइंग स्किन रखना है, लाइटन रखना है, तो आपको अहम बात है, देखिए आप वैक्सिंग कीजिएगा, फेशियल कीजिएगा या रेजिंग कीजिएगा, अनवांटेड हेयर को कहीं से भी मतलब रिमूव कीजिएगा, सब ठीक है, पर आपको केयर जो करना है, आपको डेली का daily cleansing, moisturising and toning, मतलब टोनिंग, क्लींजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग, ये आपको करना होगा। और ये विंटर के सीजन में underarm को मतलब बहुत ज़्यादा सुंदर लाइटन करने के लिए आपको पहले देखिए रोज़ वाटर से आप थोड़ा टोनिंग कर लीजिएगा, मतलब क्लींजिंग और टोनिंग दोनों का काम करेगा, मतलब रोज़ वाटर। फिर कोई मसाज क्रीम से underarm को मसाज कर मतलब मसाज कर लीजिएगा, तो देखिएगा आपका underarm बहुत ज़्यादा लाइटन रहेगा और बहुत ज़्यादा ग्लो भी करेगा। Thank you.